कानपुर में दूसरे टेस्ट मैच के पहले दिन हुआ हाई वोल्टेज ड्रामा। मोहम्मद सिराज को बुरा भला कहने वाले बांग्लादेशी फैंस की जमकर सुधाई, अस्पताल में होना पड़ा भर्ती। शेर बनकर टीम को सपोर्ट करने के लिए स्टेडियम पहुँचा था, कानपुरिया लोगों ने बना दिया भीड़, तमाचे से कर दिया ढेर, अपशब्द बोलना भूल जाएगा मियाँ सिराज से माफ़ी मांगने की उठी मांग। रोते हुए मैदान से निकला बांग्लादेशी समर्थक, कानपुर वालों ने पीट दिया, कहा हम केवल पीक से नहीं पीट कर भी लाल कर देते हैं। मियाँ सिराज ने भी दिया अपना रिएक्शन। चेन्नई के मैदान में बांग्लादेश का एक फैंस मोहम्मद सिराज को उल्टा सीधा कह रहा था, लेकिन वहाँ से बचकर कानपुर तक पहुँच गया। मगर कानपुर में कानपुरिया लोग बैठे हुए थे, माहौल पूरी तरीके से सेट था। भारतीय टीम बहुत बढ़िया प्रदर्शन शुरुआत में नहीं कर रही थी, तो फैंस का गुस्सा भी सातवें आसमान पर पहुँच चुका था। और इसी बीच बांग्लादेश के फैंस ने वो कारनामा कर दिया जिसकी उम्मीद किसी ने सपने में भी नहीं की थी। फिर क्या था, कानपुर के लोगों ने नीचे गिराकर जिस तरीके से खबर ली, बांग्लादेशी समर्थक अब रो रहा है, अस्पताल में भर्ती करने तक की नौबत आ गई। क्या है पूरी कहानी और क्यों बांग्लादेशी समर्थकों की पिटाई की गई, पूरी खबर आपको बताते हैं। जैसा कि आपको भी पता है कि पहले टेस्ट मैच में भारत ने जबरदस्त तरीके से बांग्लादेश को हराया था, जिसके बाद बांग्लादेश के फैंस और टीम दोनों ही खिसियाए हुए हैं। बांग्लादेश के कप्तान ने दूसरे टेस्ट मैच के शुरू होने के दौरान कहा कि हम कोशिश करेंगे कि इस मैच को जीत जाए। बांग्लादेश के फैंस ने लग रहा कि इस बात को सीरियस ले लिया और उसने भारतीय फैंस के बीच ही बांग्लादेश के लिए कई बार समर्थन में अजीबोगरीब बातें बोली, लेकिन यहां तक तो ठीक था। कानपुर के लोग किसी तरीके से अपमान का घूंट पीकर बैठे हुए थे, मगर जब पानी सिर के ऊपर से गुजर गया तो फिर आखिर कानपुर के लोग कहां शांत रहने वाले। जो फैंस टीम इंडिया के खिलाड़ियों को उल्टा सीधा बोल रहा था, आखिरकार उसकी क्लास लगा ही दी। बांग्लादेशी फैंस पर आरोप लगे कि वो लगातार रेलिंग के पास खड़ा होकर टीम इंडिया के कुछ खिलाड़ियों को उल्टा सीधा कह रहा था, खासकर मोहम्मद सिराज को अपने निशाने पर लेकर वो अपशब्द तक कहने लगा। एक मौके पर देखा गया कि मोहम्मद सिराज ने भी उसको रिएक्शन दिया था, लेकिन खुद शांत थे। इतना ही नहीं, बताया जा रहा है कि सिक्योरिटी गार्ड ने उसको समझाने की कोशिश की और रेलिंग से पीछे आने को कहा, मगर उसने मना कर दिया। लोगों के मुताबिक बांग्लादेश का सपोर्ट करने आया फैन बाउंड्री लाइन के पास मोहम्मद सिराज के लिए अमर्यादित भाषा का उपयोग कर रहा था। सुरक्षा गार्ड भी जब समझाकर थक गए तो फिर क्या था, जहां वो सिराज को उल्टा सीधा बोल रहा था वहीं पर सिराज के फैंस खड़े थे। अब कानपुर के फैंस को गुस्सा आएगा तो क्या ही होगा, आपको पता ही है। कानपुरिया लोगों ने उसको सबक सिखाने की ठान ली, जिसके बाद अंजाम कुछ ऐसा हुआ कि लोगों ने टाइगर प्रिंटेड बांग्लादेशी फैन की जमकर धुनाई कर दी, जिसके बाद उसके रोने का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा। कुछ लोगों का यह मानना है कि ऐसा करने के बजाय उसे पुलिस के हवाले करना था। वहीं कुछ लोग पिटाई करने वालों की तारीफ भी कर रहे हैं और पिटाई को सही बता रहे हैं। अगर आप क्रिकेट फैन हैं और पहले भी भारत और बांग्लादेश का मैच देखते रहे तो आपने इस शख्स को कई बार टीवी स्क्रीन पर देखा होगा। शेर की प्रिंटिंग में ये फैंस लगातार मैदान पर आता रहता है और अपनी टीम का समर्थन करता है। टीम का समर्थन करना बहुत अच्छी बात है और दुनिया से क्रिकेट के चाहने वाले अपनी टीम को समर्थन करने के लिए स्टेडियम पहुंचते हैं। भारतीय फैंस भी विदेश में जाते हैं, बांग्लादेश भी जाते हैं, मगर इस तरीके से किसी खिलाड़ी को व्यक्तिगत तौर पर निशाना बनाया जाना कहीं ना कहीं गलत है। आरोप लग रहा है कि उसने एक दो बार नहीं बल्कि कई बार मोहम्मद सिराज को अपशब्द कहे, जिसकी वजह से उसकी पिटाई की गई। हालांकि कुछ लोगों ने झगड़े को शांत भी करवाया, जिसकी वजह से बांग्लादेशी समर्थक ने राहत की सांस ली। पिटाई जरूर हुई, लेकिन मामूली चोट आई और उसको अस्पताल में एडमिट किया गया, जिसके बाद से अब ट्विटर पर बांग्लादेश के समर्थक भी नाराजगी जता रहे और अपनी अपनी बात रख रहे हैं। हालांकि आपको बताएं कि कानपुर के लोगों ने इस पर सख्त नाराजगी जताई। ट्विटर पर बवाल मचा हुआ है। लोग कह रहे हैं कि भारत में आकर भारत के खिलाड़ियों को इस तरीके से अपशब्द नहीं कहना चाहिए था, ये खेल भावना के अनुरूप बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि कई लोग कह रहे हैं कि पिटाई नहीं करनी चाहिए थी। इस पूरे मामले पर आप क्या कहना चाहेंगे, अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।